साधु संतों को, ब्राह्मणों को उसने कुत्ता कह दिया। इसके नाते हम अपील करते हैं और उनके ऊपर 21 लाख का इनाम घोषित करते हैं।
रामचरितमानस पर स्वामी प्रसाद मौर्य के बयान के बाद उठा विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। रामचरितमानस पर अपने बयान को स्वामी प्रसाद वापस लेने को तैयार है नहीं और फ्रंट फुट पर खेल रहे हैं। नेताओं पर तो स्वामी प्रसाद मौर्य तो कटाक्ष कर ही रहे हैं, अब वो साधु संतों को भी नहीं छोड़ रहे हैं। स्वामी ने ट्वीट कर उन पर हमलावर लोगों को शैतान बताया है, जिसके बाद से उन पर Ayodhya के संत आग बबूला हो गए हैं। राजू दास ने तो स्वामी प्रसाद मौर्य को सर तन से जुदा करने की धमकी दे डाली है। इतना ही नहीं, स्वामी प्रसाद मौर्य अलाउद्दीन के चिराग के जिन्न हो गए हैं। उन्हें जितनी बार घिसा जा रहा है उतनी बार रामचरितमानस का जिन्न बाहर आ रहा है। स्वामी प्रसाद मौर्य के साधु संतों को शैतान बताने वाले ट्वीट के बाद अब ये मामला और बिगड़ता जा रहा है। यही वजह है कि Ayodhya के साधु संतों ने अब स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। मोर्चा खोला तो खोला, ठीक, लेकिन इसी बीच Ayodhya के महंत राजू दास ने सर तन से जुदा करने वाले जहरीले बोल बोल दिए। दरअसल Ayodhya के हनुमानगढ़ी के महंत राजू दास ने विवादित बयान दे डाला है। उन्होंने कहा कि जो भी स्वामी प्रसाद मौर्य का सर तन से जुदा करेगा उसको वो 21 लाख रुपए का इनाम देंगे।
और स्वामी प्रसाद मौर्य ने यह भी कहा कि हाथी चले बाजार, कुत्ता भूखे हजार, साधु संतों को, ब्राह्मणों को उसने कुत्ता कह दिया। इसके नाते हम अपील करते हैं और उनके ऊपर 21 लाख का इनाम घोषित करते हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य का जो भी सर तन से जुदा करेगा उसको राजू दास 21 लाख का इनाम देंगे।
महंत राजू दास यही नहीं रुके, इसी बहाने उन्होंने सपा अध्यक्ष Akhilesh Yadav पर भी जमकर निशाना साधा और कहा कि Akhilesh Yadav कहते थे कि वो किसी धर्म का अपमान नहीं करते, लेकिन स्वामी प्रसाद मौर्य के जहरीले बोल जारी हैं। ऐसे में आपने उल्टा उनका प्रमोशन कर दिया।
अभी तक तो Akhilesh Yadav कह रहे थे कि हम किसी भी धर्म का अपमान नहीं करते, लेकिन स्वामी प्रसाद मौर्य का जो जहरीली बोल, लगातार साधु संतों को आतंकी कहना, अपशब्द कहना, ब्राह्मणों को गाली देना, हमारी जो रामचरित मानस है उसके बारे में उल्टी सीधी टीका टिप्पणी करना और लखनऊ में ओबीसी मोर्चा द्वारा रामचरित मानस की प्रति जो जलाई गई है, यह स्वामी प्रसाद मौर्य का then है। और आपने स्वामी प्रसाद मौर्य का डिमोशन के बजाय आपने प्रमोशन कर दिया।
वहीं परमहंस दास ने स्वामी प्रसाद मौर्य को तो कहा कि उनकी बुद्धि खराब हो गई है, भगवान से प्रार्थना करते हैं कि उनको भगवान सद्बुद्धि दे।
मैं Ayodhya से तपस्वी छावनी पीठाधीश्वर जगत गुरु परमहंस आचार्य, मैं आज बड़ा हैरान हूं।
मैं बात कर रहा हूं सपा नेता स्वामी प्रसाद मौर्य ने जो रामचरितमानस को लेकर के विवादित बयान दिया है, इसके बाद उनका मानसिक मानसिक संतुलन बिगड़ गया है और लगातार वो जो है तो लो साधु संतों के ऊपर, धर्माचार्यों के ऊपर जो है आरोप पर प्रत्यारोप लगाते जा रहे हैं।
वहीं इस पूरे मामले पर Akhilesh Yadav ने स्वामी प्रसाद मौर्य का बचाव करते हुए कहा कि हम भी राम को मानते हैं और मैं विधानसभा में योगी से पूछूंगा कि क्या वो हमें शूद्र मानते हैं या नहीं।
मुख्यमंत्री अगर योगी न होते, धार्मिक स्थान से वहां आए होते तो शायद वो सवाल मैं न पूछता उनसे, लेकिन क्योंकि वो योगी भी हैं और धार्मिक स्थान से उठ करके सदन में आए हैं, वो बात मैं आपसे नहीं पूछूंगा। मैं ये कहूंगा कि वो चौपाई एक बार हमें पढ़ के सुना दो। क्या आप पढ़ के सुना सकते हो, मुझे बताओ। और फिर मैं मुख्यमंत्री जी से पूछने जा रहा हूं कि मैं शूद्र हूं कि नहीं हूं। कल मैं मंदिर में दर्शन करने जा रहा था, क्या बीजेपी और आरएसएस के लोगों ने वहां गुंडागर्दी नहीं की?
वहीं यूपी की शिक्षा मंत्री गुलाब देवी ने तो स्वामी प्रसाद मौर्य के बयान को संगत का असर बताया। उन्होंने कहा कि जो जैसी संगत में रहता है वो वैसे ही बयान देता है।
संपर्क का बहुत बड़ा प्रभाव होता है। व्यक्ति जैसे संपर्क में रहता है वैसी धारणा उनकी बन जाती है। यदि वो रामचरितमानस का पाठ करें तो उनके अंदर एक मानवता जागेगी, और जब मानवता जागेगी तो उनके पता होगा कि ये जीवन केवल त्याग के लिए है, ये दूसरों के लिए, दूसरों की सेवा के लिए है, ये परोपकार के लिए है, ये कर्तव्य निष्ठा के लिए है, न कि आलोचना के लिए। और हमें रामचरितमानस यही सिखाता है कि जीवन में त्याग से बढ़ के संसार की कोई चीज़ नहीं है।
तो ऐसे में भला मायावती इस मौके से कैसे चूकती, लिहाजा मायावती भी अब इस लड़ाई में कूद गई हैं। मायावती ने ट्वीट कर पूरे विवाद को बीजेपी और सपा की मिलीभगत करार दिया है। उन्होंने कहा कि जाति और धर्म के आधार पर राजनीति करना बीजेपी की पहचान है, लेकिन अब सपा भी उसी रास्ते पर है जो कि दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण है। बता दें कि स्वामी प्रसाद मौर्य ने अपने आधिकारिक Twitter हैंडल से एक ट्वीट किया था, जिसमें उन्होंने लिखा कि संत, महंत, धर्माचार्य तथा जाति विशेष के लोगों को क्या कहा जाए, आतंकवादी, महाशैतान या फिर जल्लाद। बस इनके इसी ट्वीट ने पूरे यूपी के फिजाओं को जहरीला कर दिया है। क्या नेता और क्या महंत, मानो इस विवादित आग में सभी कूद पड़े हैं। रामचरितमानस पर दिए विवादित बयान के बाद अब ये बोल जहरीले होने लगे हैं। अब ये सर तन से जुदा तक पहुंच चुकी है। Bureau report, Punjab Kesari TV.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।